नमस्कार मैं हूँ आपके साथ हरजुन खजूरिया और आपका स्वागद है स्जीवी नियूस पर लोकसभा चुनाव में एक साल से कम का समय रहा गया इसी बीच यहां पर अलग जो पार्टियां है वो तैयारी कर रहे हैं कि किसी तरीके विपक्ष एकजुट हो जाए चाहे उसमें तरिनमूल कॉंग्रेस हो, कॉंग्रेस हो, आमादमी पार्टी हो, जेडी उ, आर जेडी यह सबी प्रयास में है लेकिन सबी परधानमंत्री भी बनना चाहते हैं इसी बीच इसी विपक्षी एक जुड़ता से जुड़ी एक खबर आपको बताते हैं, बंगाल में पंचैट चुनाव है और कॉंग्रेस वरकर की गोली मार करके हत्या कर दी गई है जी हां अधीर रंजन चोधरी ने केंदर से अब CRPF की मांग की है और बोले कि TMC बैलिट नहीं बुलेट इलेक्षन चाती है तो ये देखिए ये सच्चाई है इस विपक्ष की आपस में एक तरफ तो मिल रहे हैं नेता कि हां एक जुट होंगे 2024 में BJP को होराना है और ये स चाई देखिए पश्रिमंगाल जो लगातार हिंसा के लिए जाना जाता रहा है TMC हिंसा के लिए जाना जाता रहा है अब यहां पर कॉंग्रेस वर्कर की वहां हत्या ओ जाती है दरसल अगर बात किये तो पश्ची मंगाल में शुकरवार शाम को एक कॉंग्रेस कारिकरता की गोली मार करके हत्या कर दी गई राज्ये में आने वाली आठ जुलाई को पंचैट चुनाव होने है और ऐसे में हिंसक वारदातों को रोकने के लिए कॉंग्रेस नेता अधीर रंजन चोदरी ने पश्ची मंगाल के राज्येपाल को लैटर लिखकर स्टेट में केंद्रिय बलों की यानि की सेंट्रल सिक्योर्टी फोर्सिस की तैनाती की मांग की है एक तरफ तो यहां पर ममता के साथ सांडगांड की तेई आ रही है नितिश कुमार मिल रहे हैं अर्विन के रिवाल मिल रहे हैं यहां पर नितिश कुमार विपक्षी नेताओं को बुला रहे हैं खिचड़ी पकी हुई है विपक्ष की और उसी बीच यही टीमसी एक तरफ तो 24 में मोधी को हराने के लिए प्रयास है कॉंग्रेस के साथ जाए दूसरी तरफ कारेकरता कि हत्यागर दी जाती है दरसल अधीर रेंजन चोधरी ने इस गटना को लेकर सत्ताधारी पार्टी टीमसी पर जो आरोप लगाए अधीर रेंजन चोधरी ने कहा कि हम त्रिन्मूल कॉंग्रेस को ये खून की राजनीती नहीं करने देंगे ब्लड पॉलिटिक्स नहीं करने देंगे त्रिन्मूल कॉंग्रेस बताए वै इस चुनाब में बुलेट इलेक्शन चाहती है या बैलेट इलेक्शन चाहती है ये देखिए कॉंग्रेस एक तरफ तो कह रही है कि क्या ये बुलिट एलेक्शन करवाने जा रही है ममतब अनरजी दूसरी तरफ चोविस में साथ भी चाही है तो आखिरकार ये कैसा भी पक्ष है एक तरफ तो दुनिया को दिखाने के लिए हम तो एक जुट हो रहे हैं तान जे पी के भी कारकर्ताओं के हत्या होती है हाल ही में हुए वीधान सबाचुनाब में भी हमने देखा था नदीजे के दिन भी देखा था क्या हिंसा वहां पर हुए थी लेकिन वो ममतब अनर जी नहीं नजाराती है उस पर वो कुछ एक्षन नहीं लेती है बैरहाल अधीर रंजन चोधरी ने राज्यपाल को लिखा कि मैं आपको बताना चाहता हूँ कि एक कॉंग्रेस कारिकरता फूल चंद शेख की बहरायमी से हत्या कर दी गई है उस पत्र में लिखा है और आगे उन्होंने कहा कि कि यहां पर पीस्फुल कैसे इलेक्षन हो इसका अनुरोध कॉंग्रेस पार्टी ने किया अधीर रंजन चोधरी ने किया बीजेपी की भी कहीं न कहीं यहीं मांग है क्योंकि सब जानते हैं कि फश्ची मंगाल में किस प्रकार से केंद्रे सुरक्षा बलों पर भी अटैक के जाता है पर लेकर लेकिन ममता दीदी है यहां पर संभाल नहीं पाते हैं आप स्टेट को हत्या कैसे करती जाती है वहीं कॉंग्रेस अंसर ने लिखा कि जंगल का राज हर जगा है जिसके तहट सत्तापक्ष के गुंडे और बदमाश विपक्षी कारेकरताओं को अपना शिकार बना रहे हैं इसलिए मैं विनमर्था पूर्वक आपसे अनुरोत करता हूँ कि केंद्रिय बलों की सीधी निगरानी में पंचैट चुनाव कराये जाएं सत्तापक्ष के गुंडे विपक्षी कारेकरताओं को अपना निशाना बना रहे हैं यहाँ पर आखिरकार Central Forces की मांग कर दी गई है केंद्रे सुरक्षाबलों की मांग जो है वो कर दी गई है क्योंकि वो भी जानते हैं कि केंद्रे सुरक्षाबल अगर यहाँ पर नहीं आते हैं पंचैच चुनाब में बंगाल के अंदर तो ममताब एनरजी किस तरीके से अपनी डॉमिनेशन वहाँ दिखाएंगी टीमसी अपनी डॉमिनेशन वहाँ दिखाएगा और इसी तरीके से गटनाएं जो होती रहेंगे अभी लगबख एक महिने का समय वो बाकी है इस चुनाब में और उससे पहले ही इस तरह की हिंसक गटनाएं होना शुरू हो गई है यही ट गया था राज्य चुनाब आयुकतर राजीव सिनहा ने बताया था कि चुनाब जो है वो एक ही चरण में होंगे और उमीदवार जो है वो 15 जून तक अपना नमांकन दाखिल कर सकते हैं यानि कि अपना नॉमिनेशन फाइल कर सकते हैं 15 जून तक 8 जुलाई को सिंगल फेस म वोटिंग होगी और उसके बाद जो मदगना है यानि कि रिजल्ट काउंटिंग वो तीन दिन बाद 11 जुलाई को काउंटिंग की जाएगी अगर बात किया है तो यहाँ पर 15 चुनाव की तारीक की गोशना के तुरंत बाद ही पश्चिम मंगाल विधान सबा में नेता प्रतिपक्ष या फिर कहा जाए विपक्ष के नेता सुवेंदू अधिकारी बीजेपी के सीनियर लिडर उन्होंने कहा कि चुनाव आयोग जो ह यहां का चुनाव आयोग है वो ममता बैनर जी के इशारे पर वहां पर काम करता है वोटिंग की बात किया है तो यहां पर सही वोटिंग नहीं होते है वोटिंग को लेकर भी काफी यहां पर अगर बात कि जाए तो जो सेक्रेटा है वो नहीं बरती जाती यहां पर जो संत्र की हत्या हुई है पहली बार जो है ब्लॉक स्तर जिला स्तर या फिर राज्य स्तर पर एक भी सर्वदलिय बैठक आयोजित किये बिना पंचायत चुनाव की एक तरफा गोशना की गई है यह तमाम आरोप उन्होंने टीमसी पर लगाये थे वही एक चर्ण के चुनाव के लिए सुरक्षा व्यवस्था पर कोई चर्चा नहीं हुई यह भी उन्होंने बात की थी और वही सुरक्षा व्यवस्था कि आज पोल खुल रही है आगे उन्होंने का था कि नमांकन दाखिल करने के लिए अवंटित समय अवधी 9 जून से शु करती forces 2 पCrसम्राइट में बेरहाल यहां पर अगर बात की थी वीजेपी तो प्रंशल कांग्रेस के दा रही है क्योंकि अपने कार्यकरता की हत्या हुई है बैरहल अब इस पर आपका क्या कहना है हिंसा की खबरे आना शुरू हो गई है इस पंचैज चुनाव को लेकर के क्यास भी लगाया जा रहे तो राजनेति विशलेशकों की तरफ से कि पश्रिमंगाल का चुनाव है वहा सामने यह इस पर आपका क्या कहना आपकी कह रहा है आप जरूर हमार सा कमेंट बॉक्स में शेर करें क्योंकि 24 लोग सबचनाव से पहले और 23 यून को पटना में होने वाली विपक्ष की बैठक से पहले ये कहिना कहीं एक बड़ा मैसेज सामने आया है कि अभी से अभी यहा ले ही फूट पढ़ना शुरू होगी आपकी जो भी रहा हो मार सा कमेंट बॉक्स में शेर करो एक से जुड़े तमाम अपडेट के लिए बने रहे मार साथ दन्यवाद